So hello guys, welcome to my channel guys. आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि SketchWare में आप ScreenShot को आप ब्लॉक कैसे कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, अगर आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखें। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो नीचे वाले रेड कलर के बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को Subscribe कर लें और बगल वाले बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब मैं वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। तो चलिए बिना टाइम का इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको कोई भी एग्जांपल नहीं बताने वाला हूँ, सिर्फ मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे अगर आप कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन को यूज़ करते होंगे तो आपको पता ही होगा कि ScreenShot कैसे लेते हैं। अगर आपको नहीं पता तो आप गूगल सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे ScreenShot को आप ब्लॉक करना चाहेंगे तो आप कैसे कर सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई भी एप्लीकेशन अगर आप क्रिएट करते हैं उसमें अगर कोई अच्छा सा डिजाइनिंग आप किए हैं तो उसका ScreenShot कोई भी ना ले पाए, उसके लिए आप ब्लॉक कैसे कर सकते हैं उसको। तो आज के वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे SketchWare को ओपन करते हैं और यहाँ पे प्लस वाले पे क्लिक करके न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। आप चाहें तो जहाँ भी ये फीचर्स को ऐड कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो यहाँ पे मैं इसका नेम देता हूँ blocked screenshot. उसके बाद क्रिएट ऐप पे क्लिक करेंगे गाइस। क्रिएट ऐप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं सिंपली हम कुछ नहीं करेंगे गाइस। यहाँ पे आप चाहें तो डिजाइनिंग भी कर सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे लीनियर व्यू को अगर लूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे इसका विड्थ जो है मैच पेरेंट करूँ, इसका बैकग्राउंड कलर जो हम यहाँ पे चेंज कर देंगे। और यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे पिंक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे एक टेक्स्ट व्यू लेता हूँ जो कि इस लीनियर का जो ग्रेविटी है हम यहाँ पे कर देंगे सेंटर हॉरिजॉन्टल सेंटर वर्टिकल, ताकि ये सेंटर में आ जाए मेरा टेक्स्ट व्यू जो हमने लिया था। इस टेक्स्ट व्यू का नेम मैं सिर्फ फॉर एग्जांपल रख देता हूँ यहाँ पे blocked screenshot, block screenshot. उसके बाद यहाँ पे इसका साइज जो है हम थोड़ा सा थर्टी कर देते हैं और यहाँ पे बोल्ड कर देते हैं। इसका टेक्स्ट का जो स्टाइल है यहाँ पे बैकग्राउंड कलर, सॉरी यहाँ पे टेक्स्ट का जो कलर है यहाँ पे हम कर देंगे वाइट। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी अगर आप इस एप्लीकेशन को अगर रन करते हैं तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं रन करके, तो यहाँ पे आप इजीली जो है ScreenShot इस जो स्क्रीन का जो है कह सकते हैं मेन एक्टिविटी का, उसका आप इजीली ले सकते हैं गाइस। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो आपका हर डिवाइस में अलग-अलग टाइप का ScreenShot मतलब लेने का रहता है, आप ऑप्शन वहां से ले सकते हैं। या आप पावर बटन और वॉल्यूम बटन को अगर प्रेस करते हैं एक साथ तो आपका यहाँ पे ScreenShot ले लिया हो जाएगा ScreenShot. तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो देख सकते हैं मेरा यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल दिखाऊं तो देख सकते हैं स्क्रीन शूट मैं अभी लूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा स्क्रीन शूट ये आ गया गाइस, तो हम इसे देख सकते हैं गाइस। तो ये स्क्रीन शूट कोई ले ना पाए उसके लिए आप इसे ब्लॉक कैसे करेंगे गाइस, यहाँ पे ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा गाइस। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे क्या करना, क्या करना होगा आपको, यहाँ पे सबसे पहले जाना होगा इवेंट में, मोर ब्लॉक में जाना होगा और यहाँ पे मोर ब्लॉक को ऐड करना होगा गाइस। उसके लिए यहाँ पे मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पे टेलीग्राम है, जैसे कि आपको पता होगा कि मैं जितने भी कोड देता हूँ टेलीग्राम चैनल में देता हूँ। अगर आप ज्वाइन नहीं हुए हैं तो आप ज्वाइन हो सकते हैं। सिंपली आपको करना क्या होगा, कहीं भी आप चाहें तो देख सकते हैं यहाँ पे Android Bulb चैनल आप सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम सर्च ऑप्शन में, या आप कहीं भी चैट करते हैं वहाँ पे आपको यूज़र नेम आपको टाइप करना होगा, या सर्च में भी आप यूज़र नेम टाइप कर सकते हैं। यहाँ पे Android Bulb आपको सिंपली यहाँ पे, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ Android Bulb स्पेलिंग अच्छा से आप देख लेंगे इस यहाँ पे इस तरह से, सॉरी यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है चैनल, तो यहाँ पे मैं सेंड करूँ तो देख सकते हैं इस यूज़र नेम पे अगर आप क्लिक करेंगे तो मेरे चैनल में आप यहाँ पे आ जाएंगे गाइस, तो ज्वाइन हो सकते हैं इजीली गाइस इसमें। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं मैंने शेड्यूल कर रखा है, ये वीडियो पब्लिश होने से पहले ये वाली जो है कोड आपको यहाँ पे पब्लिश हो जाएगा गाइस टेलीग्राम चैनल में। तो सिंपली आपको सर्च क्या करना होगा गाइस, सर्च ऑप्शन में यहाँ पे ऊपर में देख सकते हैं राइट साइड में थ्री डॉट पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन दिखेगा, सर्च करना होगा हैश लगा के यहाँ पे Blocked स्मॉल लेटर में blocked screenshot, यहाँ पे कोई भी स्पेस नहीं देना होगा। सर्च करेंगे गाइस, देख सकते हैं blocked screenshot अगर आप यहाँ पे सर्च करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मैं शेड्यूल कर रखा हूँ, यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे सर्च में देख सकते हैं ये वाली आएगा गाइस। वैसे मैं मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये वाली जो कीवर्ड कह सकते हैं मैं दे दूंगा, आप चाहे तो सिंपली वहाँ से कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं ताकि आप इजीली फाइंड कर पाओ कोड को। उसके बाद यहाँ पे स्टेप मैंने बता रखा है और यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन शूट मैंने दे रखा है, तो यहाँ पे दो कोड दे रखा है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, मोर ब्लॉक ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट को ब्लॉक कर सकते हैं और कैप्चर भी आप कर सकते हैं इसका। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, मोर ब्लॉक को ऐड करेंगे। इस मोर ब्लॉक का मैं नेम दे देता हूँ यहाँ पे block block capture, block capture, इस तरह से आप इसका कुछ भी नेम दे सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी गाइस। उसके बाद यहाँ पे जो है नीचे में हम क्या करेंगे कि बुलियन को सेलेक्ट है ऑटोमेटिक यहाँ पे वेरिएबल बुलियन, तो यहाँ पे हम इसे सेलेक्ट कर देते हैं फिर से और इसका नेम दे देते हैं ब्लॉक, तो ब्लॉक दे देते हैं यहाँ पे और यहाँ पे ऐड कर देते हैं। तो मोर ब्लॉक को ऐड करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कुछ नहीं करना होगा गाइस, सिंपली यहाँ पे ऑपरेटर में जाना है, एड सोर्स डायरेक्टली वाले कंपोनेंट में जाना है, दो एड सोर्स डायरेक्टली वाले कंपोनेंट को लाना है और यहाँ पे जो कोड है गाइस जो कि अभी हमने आपको बताया था कि सर्च कैसे कर सकते हैं, तो सिंपली आप यहाँ पे कोड को फर्स्ट कोड को फर्स्ट ब्लॉक में आपको सिंपली पेस्ट कर देना है गाइस यहाँ पे इस तरह से। उसके बाद सेकेंड कोड को सेकेंड में पेस्ट कर देना है गाइस यहाँ पे।
तो ये हो गया गाइस। तो यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम यहाँ पे चेक करवाएंगे गाइस, if then का लाएंगे और यहाँ पे चेक करवाएंगे कि हमारा जो है यहाँ पे कि इस तरह से चेक करवाएंगे कि हम स्क्रीनशॉट को ब्लॉक करना चाहते हैं या नहीं। तो उसके लिए हमने ये सेट किया है गाइस। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ पे ऑन क्रिएट में जाएंगे कि जब मेरा ये एप्लीकेशन ओपन हो तो मेरा ये वाली ब्लॉक हो जाए, यहाँ पे स्क्रीनशॉट को भी कैप्चर ना कर पाए। तो उसके लिए यहाँ पे मोर ब्लॉक जो हमने ऐड किया था उसे लाएंगे और यहाँ पे ट्रू कर देंगे। तो यहाँ पे आप इसे रन करेंगे गाइस। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं सेव करके रन करके, तो यहाँ पे आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहेंगे तो यहाँ पे नहीं ले पाएंगे गाइस। तो इस तरह से आप अगर अपने एप्लीकेशन में अच्छा सा डिजाइनिंग किए हैं और अगर आप चाहते हैं कि वो स्क्रीनशॉट कोई ना ले पाए तो आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट को या कैप्चर को आप ब्लॉक कर पाएंगे ईजिली गाइस। तो ये काफ़ी आसान है गाइस और आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और ये मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसे यूज़ ज़रूर करें गाइस, अगर आप SketchWare में कोई भी एप्लीकेशन बनाते हैं या आप एक एंड्रॉयड डेवलपर हैं तो। तो ये आप यहाँ पे कैप्चर को, स्क्रीनशॉट कैप्चर को आप ब्लॉक कर सकते हैं इजीली यहाँ पे। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो मुझे कमेंट में बता सकते हैं। और अगर आपको SketchWare से रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए तो मुझे आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। और यहाँ पे मैं आपको ओपन करके दिखाऊँ तो यहाँ पे देख सकते हैं, अगर अभी मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट लूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं एक मैसेज टोस्ट शो होगा जो कि देख सकते हैं कांड हम यहाँ पे कैप्चर नहीं ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते हैं गाइस। तो ये हमारा ब्लॉक हो गया गाइस। तो यहाँ पे आपका कोई भी स्क्रीनशॉट नहीं ले पाएगा अगर आप अच्छा सा डिजाइनिंग किए हैं तो। तो I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए bye bye, tata, thanks for watching.